हे गाइस, देखिए रिलायंस इंडस्ट्रीज से रिलेटेड सर एक बड़ी खबर आई है, जिसकी वजह से मैं आपको बोलूँगा कि Market में एक अच्छा खासा मोमेंटम भी आपको देखने को मिल सकता है। रिलायंस मतलब छोटी मोटी नहीं सर, एक बहुत बड़ी खबर आई है, तो इसको मैं आपको दो मिनट के अंदर बता दूंगा। जैसे देखिए आज ये देखने को मिल रहा है sir three thousand forty two rupees के बाजू में है, three thousand forty two rupees, और लगभग पिछले पाँच दिनों में धीरे धीरे ऊपर ही गया है, चाहे पिछले एक महीने में हो, थोड़ा सा थोड़ा सा लेकिन थोड़ा सा ही सही, लेकिन ऊपर ही गया है सर पिछले सिक्स मंथ में या चाहे वन ईयर में। कहने का मतलब है कि सर ये इतनी मजबूत कंपनी है कि एकदम स्लो, बहुत स्लो, कछुए की तरह सर, लेकिन धीरे धीरे सर ये ऊपर जाने का ही काम करता है। ऐसा लंबे समय में कभी भी आपको निराश करता हुआ नहीं नजर आएगा। पाँच सालों में तो सर आराम से देखिए डेढ़ सौ परसेंट तक का रिटर्न है और लंबे समय में five thousand six hundred percent तक का रिटर्न है। रिलायंस देखिए इंडिया की बहुत बड़ी जानी मानी और अच्छी कंपनी है, लोग इसको पसंद करते हैं खरीदने के लिए। लेकिन याद रखिए सर, यहाँ पर स्टॉक Market है, यहाँ पर सर कोई बड़ा कोई छोटा कोई कुछ भी नहीं होता सर। क्यों मैं आपको ऐसा बोला हूँ, जैसे देखिए अगर आपने रिलायंस को अच्छा कंपनी मान के खरीद लिया कि भाई ये तो अच्छी कंपनी है, कुछ नहीं होगा, पाँच साल दस कुछ नहीं होने वाला, टेंशन ना लो। लेकिन सर अगर मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि सर देखो अच्छी कंपनी तो है, लेकिन ये स्टॉक Market है सर, ये आप भूल जाते हो यहाँ पर कि देखिए कंपनी अगर देखते हैं तो 2007 से 2017 तक 10 सालों तक कंपनी ने कोई भी रिटर्न बना कर नहीं दिया सर। तो कहने का मतलब है कि कभी-कभी सर हमें लंबा पेशेंस रखना पड़ता है। अभी मान लीजिए कि 10 सालों से सर ये स्टॉक नहीं चला, नहीं चला तो सर क्या आपको क्या लगता है कि अंबानी जी ने अपनी कंपनी का शेयर बेच दिया होगा? नहीं सर, वो लोग होल्ड करते हैं। क्यों? क्योंकि सर वो लोग जनरली बिजनेस को देखते हैं सर, ना कि लगभग कंपनी के स्टॉक के प्राइस को देखते हैं। ऐसा होता है। तो पहले जब आया था तो यहाँ देखिए बड़ी तेज़ी थी, यहाँ पे देखिए बड़ी तेज़ी है, तो लगभग जो है 10 सालों के बाद स्टॉक चलना स्टार्ट किया तो काफ़ी बड़ा रिटर्न निकाल के यहाँ पर दिया है। अब क्या खबर आ रहा है यहाँ पर देखिए एजीएम में देखने को मिल रहा है, रिलायंस एजीएम। जब एजीएम होता है ना सर, तो एजीएम में बहुत बड़े-बड़े लगभग जो टारगेट सेट किया जाता है कि कंपनी अगले पाँच सालों में क्या कर देगी, अगले एक सालों में क्या कर देगी, हमारा मतलब नई नई चीज़ों को करने की ये लोग कंपनी जो है कोशिश करते हैं, बड़े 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 टारगेट रखने की कोशिश करते हैं सर। तो इससे क्या होता है कि बिजनेस में बताया जाता है कि पोटेंशियल कितना है, हमारे पास जितने पैसे हैं कंपनी के अंदर, उस पैसे को हम कैसे और यूटिलाइज करने वाले हैं। तो इस तरीके से पिछले एजीएम में या उससे पिछले वाले में उन्होंने बताया था कि रिलायंस के डेट को बहुत ज़्यादा कम कर देंगे। और जैसे कि आप देखोगे तो लगभग ट्रेंड्स ने बताया था, टाटा की जो कंपनी बोला था एक साल के अंदर हम 200 स्टोर खोल देंगे। तो ये एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया जाता है कंपनी के लिए सर एजीएम के अंदर। तो यहाँ पर क्या डिसीजन लिया गया है, सबसे पहले तो सर यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि भाई देखो Reliance industry to consider one is to one bonus in September fifth आपको बताया जा रहा है बोर्ड मीटिंग यहाँ पर। अब कहने का मतलब है कि भाई जो वन इज टू वन है, मतलब अगर आपने 100 शेयर खरीदा तो सर आपको 100 मिल जाएंगे, 100 मिल जाएंगे सर। 100 शेयर अगर आपने खरीदा तो आपके पास एक्स्ट्रा 100 हो जाएंगे, 200 हो जाएंगे सर, ऐसा रहेगा। तो रिलायंस जैसी कंपनी आपको दे रही है सर बोनस, स्टॉक स्प्लिट देती तो आप समझ लीजिए कि नॉर्मल है, कुछ नहीं है, एकदम नॉर्मल, इससे कुछ नहीं होने वाला सर। क्यों बोनस दे रही है कंपनी और बोनस क्यों खास होता है कंपनी के लिए? क्योंकि सर बोनस कंपनी के रिजर्व पे दिया जाता है और जो स्टॉक स्प्लिट होता है ना सर वो कंपनी के फेस वैल्यू पे दिया जाता है, तो कंपनी का फेस वैल्यू कम हो जाता है, उससे कोई फायदा नहीं होता। अब फेस वैल्यू का मतलब मैं आपको बताता हूँ सर, देखिए फेस वैल्यू का मतलब होता है कि सर मान लीजिए ये एक रोटी है, ठीक है, ये एक रोटी है सर, मान लीजिए ब्रेड है, ठीक है। अब क्या होता है, ये कितने हैं सर, ये कितना है, ये टोटल ये जो दिखाया जा रहा है कितने, एक है, एक ही है ना सर, ठीक है, हाँ। अब क्या होगा कि मान लीजिए अब इसको जो है बीच से काट दिया जाएगा, आधी आधी रोटी आपको कर दी जाएगी सर। बचपन में तो कहानी सुना होगा ना सर, है कि नहीं, आधी आधी रोटी। तो सर ये आप आधा कर दिया गया, तो अब क्या होगा, एक ये हो गया, एक ये हो गया, दो हो गया। तो अब मान लीजिए कि अब बोला जाएगा कि दो है, तो क्या ये एक्चुअल में दो रोटी है सर? नहीं, एक्चुअल में है ही एक ही, है कि नहीं सर? एक्चुअल में है ये केवल एक ही रोटी है, बस इसको दो टुकड़े कर दिए गए हैं सर। अब बोनस का मतलब क्या होता है सर? बोनस, अब बोनस का मतलब है, आप लोग बोलेंगे भाई बोनस में भी तो वही होता है ना यहाँ पर, लेकिन बोनस में क्या होता है कि सर ये रोटी का साइज़ थोड़ा बढ़ा दिया जाता है सर, ये जो रोटी का साइज़ है ना थोड़ा बढ़ा दिया जाता है, ये ना इतना सर तो कंपनी रोटी का साइज़ थोड़ा बढ़ा दिया जाता है, उसके बाद इसको जो है आधा किया जाता है सर। तो अब क्या होता है कि सर ये एक्स्ट्रा मिल जाता है सर यहाँ पर, ये एक्स्ट्रा, तो एक्स्ट्रा बोनस शेयर जो होता है ना सर, वो एक्स्ट्रा शेयर देखने को मिलता है सर। क्यों? क्योंकि कंपनी वहाँ पर अपने रिजर्व के ऊपर देती है सर। तो ये फ़ायदा होता है बोनस में और स्टॉक स्प्लिट में। स्टॉक स्प्लिट एक जनरल है, कोई कंपनी भी दे सकती है सर, एकदम जो नॉर्मल कंपनी है वो भी दे सकती है सर। आप अपनी कंपनी बना के भी स्टॉक स्प्लिट दे सकते हो, लेकिन आप अपनी कंपनी बना के बोनस नहीं दे सकते सर, ऐसा होता है। तो डेट भी आपको बताया गया है सितंबर, यहाँ पर देख सकते हो फिफ्थ को, तो प्लीज़ तैयार रहिएगा, अच्छे अच्छे दिन आ जाएंगे। जहां पर इन्होंने एक और मान लीजिए यहाँ पर खबर आते हुए नजर आ रहा है, जहां पर बताया जा रहा है रिलायंस रिटेल्स बिजनेस है, रिलायंस रिटेल्स है, रिटेल का जो बिजनेस है उसको बताया जा रहा है सर डबल कर लेंगे in next three year sir. यहाँ देख सकते हैं थ्री टू फोर ईयर में, सोच लीजिए तीन से चार सालों में सर ये अपना बिजनेस जो है डबल कर लेंगे। ईसा अंबानी है रिलायंस का ही मान लीजिए, ठीक है। तो ये एक अच्छी खबर है कि रिलायंस रिटेल वाले जो बिजनेस हैं उनका काफ़ी तगड़ा जो है ग्रोथ आपको देखने को मिल जाएगा अगले तीन से चार सालों में सर। तो जो लोग वहाँ पर पेशेंस रखेंगे उनको पता चलेगा कि सर कि हाँ, अब जो लोग पेशेंस रखेंगे अगले चार सालों तक उनको देखने को मिलेगा कि हाँ कंपनी कहाँ थी और कहाँ पहुँच गई। सर मैंने आपको बताया ना, जैसे ट्रेंड्स ने क्या बोला था, हम दो सौ दुकान खोलेंगे सर, अगली बार रिलायंस ने बोला था हम डेट फ्री हो जाएंगे। तो इस तरीके के बड़े बड़े अनाउंसमेंट लिए जाते हैं सर यहाँ पर। अब मान लीजिए कि ये पब्लिकली बोल दिया गया सर, अब ये नहीं करेंगे तो कैसे लोग मैनेजमेंट पे भरोसा करेंगे? नहीं करेंगे सर, बिल्कुल का मतलब बिल्कुल नहीं करेंगे सर। और रिलायंस का स्टोर अगर आप देखोगे तो हर लगभग पाँच किलोमीटर के अंदर सर रिलायंस का स्टोर है, हर पाँच किलोमीटर तीन किलोमीटर के अंदर रिलायंस का स्टोर है। एक जगह अगर मान लेते हैं एक रास्ता है सर, ये रास्ता है, तो यहाँ पर आपको रिलायंस डिजिटल देखने को मिलेगा, यहाँ पर रिलायंस मार्ट आपको देखने को मिल जाएगा, फिर यहाँ पर लगभग रिलायंस डिजिटल आपको देखने को मिलेगा, रिलायंस मार्ट देखने को मिलेगा, रिलायंस डिजिटल, इतने सारे मतलब सर हर जगह जगह आप इंडिया के किसी भी कोने में चल जाओ, जहाँ पर डी मार्ट नहीं पहुँचा सर वहाँ पर रिलायंस मार्ट पहुँचा है, जहाँ पर डी मार्ट नहीं पहुँचा सर वहाँ पर रिलायंस डिजिटल पहुँचा। मतलब इंडिया के हर एक कोने में है सर ये, हर का मतलब हर एक कोने में ये आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद ये बताया जा रहा है कि रिलायंस जियो का जो रेवेन्यू है, ईबीटा जो आपको देखने को मिल रहा है will be double in next to four year sir.
मुकेश अंबानी जी आपको बोलना चाहते हैं। तो जियो भी सर काफ़ी ज़्यादा ग्रो करेगा, काफ़ी ज़्यादा इसमें भी आपको ग्रोथ देखने को मिलेगा। सर बताया जा रहा है will be double in the next three to four year sir. तो ये भी एक बड़ी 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 अच्छी बात है सर कि ये भी लगभग अपने बिजनेस को कई गुना आगे लेके जाने वाले हैं। यहाँ पर बताया जा रहा है जियो, जियो जो बोला जा रहा है सर, जियो लगभग कुछ बड़ा करने वाला है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि जियो जो है वर्ल्ड का, जियो इज़ वर्ल्ड लार्जेस्ट, यहाँ देख सकते हो मोबाइल डेटा कंपनी बताया जा रहा है सर, वर्ल्ड का, पूरे वर्ल्ड का, सोच सकते हो सर। 350 पेटेंट यहाँ पर इन्होंने सर फाइल कर रखा है। कितने फाइल कर रखा है, कितनी अच्छी बात है सर। देखो बताया जा रहा फोर फाइव जी सिक्स जी हम देखेंगे तो इंडिया के अंदर सर लोग जो है आ, इंडिया के कोने कोने में तो सर फाइव जी अभी तक पहुंचा नहीं है, बिल्कुल नहीं पहुंचा, ठीक है पहुंच जाएगा, लेकिन हमारा भारत देश में तो सर देखो अब इंटरनेट भी बहुत तेज़ी से चलना स्टार्ट कर दिया, सोचो तो अभी फोर जी तो लगभग कोने कोने में पहुँच चुका है सर, ठीक है। अब फाइव जी भी बहुत बहुत जल्द सर आप सबके पास पहुंचता हुआ नजर आ जाएगा थोड़े टाइम में। लेकिन सोचो कंपनी जो है अब सिक्स जी के ऊपर भी सर ध्यान देना स्टार्ट कर रही है। देखो वह एक जनरेशन आगे है सर, वो एक जनरेशन आगे है। कहने का मतलब है सर ये फाइव जी सबको दे तो दें, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि सर इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करना पड़ता है सर, ताकि हर जगह पे सब लोगों को मिल पाए फैसिलिटी। तो यहाँ पर भी सर लगभग जियो से रिलेटेड भी एक बहुत बड़ी खबर यहाँ पर जो है अंबानी जी की तरफ से देखने को मिला, जहाँ पर इन्होंने बोला है सही सर, इन्होंने बोला है कि लगभग जो है आपको देखने को मिल जाएगा Jio brain and AI service platform आपको देखने को मिल जाएगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को इस्तेमाल करेंगे सर रिलायंस, जो कि मतलब अच्छी नहीं बहुत अच्छी बात है सर। देखिए रिलायंस बहुत बड़ी कंपनी और एक कदम आगे रहना चाहती है, तो एआई का इस्तेमाल तो सर इनको करना ही चाहिए, जो कि लगभग कर भी रहे हैं। हम लोग से एक कदम आगे रहते हैं सर ये लोग, याद रखिएगा। जब हम लोग इंटरनेट का सपना तक नहीं देखते थे तो सर लगभग ये रात को इनको नींद नहीं आता था, मतलब इंटरनेट पूरी दुनिया में किस तरीके से फैलाना था, और लगभग इंडिया सबसे ज़्यादा कंज्यूम करने वाला जगह भी है सर। तो ये लगभग एआई को भी इस्तेमाल करके अपने बिजनेस को काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ाएंगे, ये अपने फूड ग्रोसरी बिजनेस को भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ाएंगे सर आगे, बहुत ज़्यादा। इलेक्ट्रॉनिक्स में तो सर कोई कंपनी है, कोई कंपनी नहीं है सर, केवल मात्र रिलायंस। अब लोग बोलेंगे सर इलेक्ट्रॉनिक्स, कहने का मतलब सर जो रिलायंस डिजिटल है वो प्लेटफॉर्म है सर, रिलायंस का प्लेटफॉर्म है वो, उसके अंदर सारे इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम मिलते हैं सर, सारे का मतलब सारे, आईफोन से लेकर छोटे छोटे जो हैवेल्स या कोई भी कंपनी हो सर, सारे के सारे प्रोडक्ट वहाँ पर आपको मिलते हैं। ऐसा है। छोटे छोटे दुकानें से खरीदोगे तो सर छोटे छोटे दुकानों में क्या होता है कि सारे नहीं मिल पाते। कहने का मतलब लोगों को चाहिए होता है भाई वो प्रोडक्ट मुझे चाहिए था, वो वाला ऐसे चाहिए था, वो वाला मोबाइल चाहिए था, तो नहीं मिल पाता। लेकिन सर यहाँ पर क्या होता है, रिलायंस के अंदर इनको सारा मिल जाता है सर। रिलायंस के अंदर आपको एक्स्ट्रा वारंटी भी ये लोग करके देते हैं कि आप पाँच साल का दस साल का वारंटी आप एक्सटेंड करवा के ले सकते हो, और ये लोग सारा सर्विस ये लोग करके देते हैं सर। इस तरीके से ओरिजिनल बिल बना के देंगे कि लगभग फ्यूचर में कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। नकली प्रोडक्ट नाम की जो चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी ही नहीं सर।
ऐसा रहता है। तो मतलब कहने का मतलब है कि रिलायंस हर जगह सर अपना लगभग जो है काफ़ी बड़े लेवल पे बिजनेस फैला रहा है सर, और ये अच्छा नहीं बहुत ही अच्छा है। और कंपनी के पास काफ़ी अच्छा रिजर्व भी है, कंपनी बड़े लेवल में सर काम भी कर रही है। तो मैं आपको इतना ही बोलूँगा कि आ, मेरे से ज़्यादा अच्छे तरीके से सर आपको भी पता होगा कंपनी के बारे में। देखिए आपको क्या लग रहा है, नहीं लग रहा है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना demat account angel angel में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका demat account बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में जो हर जगह लगता है सर। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया जाएगा, मिनटों में जाके अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हो, वो भी सर बिल्कुल बिल्कुल फ्री में सर। और एक और बार आप देख लीजिए कंपनी के बारे में, है कि नहीं, क्योंकि आपको थोड़ा स्लो रिटर्न देखने को मिलेगा, लेकिन लंबे समय में सर कंपनी आपको कभी धोखा नहीं देती है। लंबे समय की बात करते हैं सर, आप 10 दिन 20 दिन, हाँ इसी हफ्ते में आपको अच्छी खबर देखने को मिल जाएगी, एजीएम में बड़े बड़े अनाउंसमेंट होंगे तो, लेकिन हाँ आपको पेशेंस रखना पड़ेगा सर लंबे समय तक, तो ही आपको कुछ बेनिफिट हो पाएगा।